मौका मिले, तो हिमाचल के बबरू जरूल खाएं, चाहे अचार के साथ, खीर के साथ, दाल के साथ, चाहे चाय के साथ, जब मैं बच्पन से सुन रहा था तो एक गाना चलता था पला सपाई या डोकरिया, अचकल न रील्स पर बड़ा ट्रेंडिंग कुछ चल रहा था, आप से सवाल में पूछना जाती है, मतलब दिल से निकल रहा है कि जब क्रिकेट मैचेज होते हैं, तो सच सच बताना कि आपके रिष्टेदार या आपके दोस्त आपको कॉल करके बोलते है कि टिकेट करा दीजिए या पासिस करा दीजिए, जो नहीं भी जानते है वो भी करते हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि पासिस मिलते नहीं है, और किसी से वाइदा पे नहीं होता, किसी को देने में पढ़ते हैं, इसलिए टीवी पे देखो, ने तो टिकेट खरीदो और मैच देखो, तो ये बड़िया एडवाईज मिल गये सर की तरफ से, और सिंस य हिमाचली खाने और गाने की बाते कर लेते हैं, कौन सा इसा हिमाचली गाना है जो आपका फेवरेट है? बहुत सारे गाने, जब मैं बच्पन से सुन रहा था तो एक गाना चलता था पलासपाई या डोकरिया, उस गाने से सुनते सुनते शुरुआत हुई, फिर एक के बाद दूसरे कोई नाटी पे गाना आ गया, कोई वहां के अलग-लग शेत्रों के उपर गाना आ गया, तो को गाना शुरू करते हैं, तो उसको देखकर देखके, उसको कम से कम दस लोग और गाना गाएंगे, चमबा, कितनी करदूर, एक और गाना है, फिर धोबन वाला गाना है, उस पे आएंगे, ऐसे अलग-लग गाने आएंगे, जो आपको बहुत पसंद भी आएंगे, लेकिन खाने में तो हिमाचल की धाम सबसे मशूर है, जो भी हिमाचल जाए, हिमाचल की धाम जरूर खाए, क्योंकि इतने सारे चावल, और उसको आज पास कम से कम आठ, दस, अलग-लग तरह की सबजी और वेंजन आपको खाने को मिलता है, और मौका मिले, तो हिमाचल के बबरू जरूर खाएं, चाहे अचार के साथ, खीर के साथ, दाल के साथ, चाहे के साथ, हिमाचल के बबरू जरूर खाएं। अच्छी है, गाने के लिए इधर ही अच्छी है, तो कम्प्लीट कर देते हैं, ठुमक-ठुमक हाई, किंद चाले तो, बढ़िया गाया है सर मैंने, बहुत बढ़िया, सर बैसे अगर आपके इंस्पिरेशन की बात करें, तो सिंस यॉर सो फिट, तो फिटनेस की इंस्पिर कर सकते हैं, इसलिए देश के इवाउं से मेरी एक ही प्रातना है, कि फिजिकल फिटनेस के लिए कुछ ना कुछ करें, फिटनेस का डौस आदा गहंटा रोज, यह फिट इंडिया मुव्मेंट की टैग लाइन ही है, फिटनेस का डोस आदा गहंटा रोज, और कोई व्यक्त में किसी मुकाम पर पहुंच जाते लेकिन फिर भी कुछ काश जो है वो रह जाते की काश ही हो जाता काश हो जाता कुई एक ऐसी एड्वाइज जो कि आप अपने यंगर सेल्फ को देना चाहते हैं मैं इतने कहूंगा कि परिशानियों से भागना बहुत आसान होता है हर जिन्दगी में एक मुश्किल इम्तिहान होता है भागने वालों को कुछ नहीं मिलता जिन्दगी में लड़ने वालों के कदमों में ही जहां होता है तो भागिये मत लड़िये और हासिल कीजिए बहुत देखते रहे जी स्विच दॉन्ट स्विच बट कीव वाचिंग जी स्विच